Hello guys, welcome back to another video of TradeNvest. आज के वीडियो में हम finvasia के वेब बेस्ड terminal के बारे में जानेंगे और इसका रिव्यू करेंगे। सो, बिना कोई देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो गाइस, ये कुछ ऐसा दिखता है हमारा shoonya का terminal. कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे dashboard, orders, positions, holdings, margins वगैरह दिखता है। यहाँ पे आपका यूज़र आईडी वगैरह और यहाँ पे सब कुछ, और ये यहाँ पे बास्केट सर्वर स्टेटस कैसा है इसका ये यहाँ पे दिखेगा। ओके, और उसके बाद यहाँ पे आपको बास्केट ऑर्डर वगैरह दिखता है। तो सबसे पहले हमें क्या ज़रूरत होती है, सबसे पहले हम चाहते हैं कि हम कुछ बाई करना चाहते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे 17,500 का पुट बाई करना चाहता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पे 17,500 का पुट बाई करना है। तो यहाँ पे मैं जैसे बाई पे क्लिक करूँगा और लिमिट ऑर्डर लगाऊंगा। यहाँ पे मान लीजिए मैं टू रुपीज़ पे इसको ख़रीदना चाहता हूँ। I don't know इसका रिस्पॉन्स इतना स्लो क्यों है, आ, पता नहीं मुझे, इसका रिस्पॉन्स काफ़ी स्लो मुझे मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे हमारे ऑर्डर बुक में यहाँ पे आ जाएगा। हमारा ऑर्डर बुक में यहाँ पे हमारा ऑर्डर दो रुपये पे ओपन है। ओके गाइस, तो इस तरीके से आपको लिमिट ऑर्डर लगाना है। ओके, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, जो यहाँ पे छोटा सा थ्री डॉट दिख रहा है वहाँ पे आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिलेंगे कि क्या करना है। तो अभी मैं चाहता हूँ कि इसको मॉडिफाई करूँ। अभी इसका प्राइस चल रहा है 2.50, तो मैं चाहता हूँ कि 2.5 पे मैं इसको बाई कर लूँ। ओके, लिमिट में मार्केट लगाएंगे तो डायरेक्टली बाई हो जाएगा। और मैं आपको ऑलरेडी वीडियो बना के बता चुका हूँ कि एसएल ऑर्डर कैसे लगाना है finvasia में, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ओके गाइस, सो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ऑर्डर प्लेसमेंट करना है। और अपनी अभी जैसे हमने बाई कर लिया था उसको, सो उसको तो मैं यहाँ पे पोजीशंस में जाके देखूंगा। अपनी पोजीशंस में यहाँ पे हमने ये बाई कर रखा है, तो इसको अभी हमने सेल करना, तो इसको अभी हमको सेल करना है, तो हम यहाँ पे एग्जिट करेंगे तो, और यहाँ से भी एग्जिट कर सकते हैं इसको सेलेक्ट करके, और यहाँ से भी एग्जिट किया जा सकता है। तो हम यहाँ पे सिंपली यहीं से एग्जिट करेंगे। एग्जिट पे क्लिक करूँगा और मैं सिंपली क्या करूँगा कि 2.45 की जगह मुझे 2.5 पे ही एग्जिट करना है, तो मैं यहाँ पे लिमिट ऑर्डर लगा के सेल लगा दूंगा। ओके, तो हमारा ऑर्डर भी पेंडिंग है, जैसे ही 2.5 होगा तो हमारा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। ओके गाइस, तो सबसे पहली चीज़ तो हमारी ये हो गई कि हमको स्क्रिप्ट को सेलेक्ट करके उसमें ऑर्डर्स कैसे प्लेस करने हैं। ओके, सिमिलरली जैसे ही आप यहाँ पे इस तरीके से ऑर्डर प्लेस करेंगे, अभी आपको यहाँ पे मान लीजिए कि रिलायंस बाय करना है तो आप यहाँ पे रिलायंस लिखेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे रिलायंस लिखा, अब मुझे इसको वॉच लिस्ट में ऐड, I think मेरे हिसाब से हो गया ऐड। ये काफ़ी स्लो रिस्पॉन्स दे रहा है, I don't know app का स्लो, इतना स्लो रिस्पॉन्स क्यों है मुझे समझ नहीं आ रहा, बट इट्स ओके। या तो मेरा कंप्यूटर ही स्लो है, है ना, <laughs> कंप्यूटर तो मुझे नहीं लगता स्लो होगा। तो यहाँ से आपको स्टार से ऐड करना है। ओके, यहाँ पे शायद ऐड नहीं हुआ तो एक बार मैं फिर से ऐड करता हूँ। ओके, ऐड हो गया गाइज ये हमारा। इस तरीके से आपको यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड करना है, ठीक है।
अब यहाँ पे हमारा ऑर्डर ऑलरेडी पेंडिंग है। डैशबोर्ड हम देख लेते हैं। डैशबोर्ड पे आपको मार्जिन दिखाएगा, आपका टोटल पीएनएल कितना है वो दिखेगा आपको। उसके बाद आपका होल्डिंग्स में आप देखेंगे तो आपकी होल्डिंग्स में कितना है, कितने ऑर्डर आपके पेंडिंग है और कितने आपके क्लोज हो चुके हैं, वो सब आपको यहाँ पे दिखेगा। ओके गाइस, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे है। ओके, उसके बाद जैसे ही आप ऑर्डर्स में जाएंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स मिलेंगे। यहाँ पे जैसे मेरा पेंडिंग ऑर्डर है वो अभी भी, तो मैं चाहता हूँ कि इसको एग्जीक्यूट करवा दूँ, तो इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल मार्केट कर दूंगा और मॉडिफाई कर दूंगा, तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पेंडिंग, ओपन और एवरेज 2.30 पे मेरा ऑर्डर फिल हो चुका है। यहाँ पे आपको जी टी टी ऑर्डर्स लगाएंगे वो सारे आपको यहाँ दिखेंगे और ट्रेड बुक में आपने जा जो भी बाई सेल ऑर्डर लगाए हैं वो आपको यहाँ दिखेंगे। उसके बाद बास्केट ऑर्डर है, उसके बाद अपना S I P mutual fund वगैरह है। ओके गाइज, यहाँ पे हमारा पोजीशन है, पोजीशंस में आपको आज के जो भी पोजीशंस होंगे वो दिखेंगे। उसके बाद जैसे आप होल्डिंग्स में जाएंगे तो आपके होल्डिंग्स आपको दिखेंगे और मार्जिन्स में जाएंगे तो आपके मार्जिन्स ऑलरेडी मैं दिखा चुका हूँ कि कितना यूटिलाइज हुआ है, कितना इक्वल इंट्राडे के लिए कितना मार्जिन है, डिलीवरी का कितना मार्जिन है, वो सब आपको यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे जैसे आप एक्सपांड करोगे तो आपको यहाँ पे tentative trading cost, option sale का प्रीमियम कितना है वो सब आपको यहाँ दिखेगा। उसके बाद जैसे आप मार्केट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे स्क्रीनर्स। स्क्रीनर्स में आप चेक कर सकते हो, लाइक निफ्टी 50 में जाएंगे हम तो यहाँ पे हमें राइज एंड फॉल मिलेगा निफ्टी 50 में, लेकिन I don't know ये क्यों नहीं दिखा रहा है अभी। तो हम यहाँ पे वॉल्यूम शॉकर्स में जाएंगे निफ्टी 50 के, तो let's see, तो यहाँ पे हमें वॉल्यूम शॉकर्स दिखेंगे। लाइक यहाँ पे हम जैसे निफ्टी 50 सेलेक्ट करते हैं, ओके स्ट्रॉन्ग एंड वीक ही सेलेक्ट कर लेते हैं, तो यहाँ पे हमें स्ट्रॉन्ग और वीक दिखेंगे। यहाँ पे long short open high low, किसने ओपन और हाई और लो को ब्रेक किया है वो सब आपको यहाँ पे देखेंगे, तो स्क्रीनिंग कर पाएंगे। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इस terminal को, आई don't know ये स्लो चल रहा है या फिर ये स्लो नहीं है और हम मेरा कंप्यूटर स्लो है, I don't know, या फिर मॉर्निंग में ये स्लो ही चलता है, इसका रिस्पॉन्स बहुत ही स्लो मुझे लग रहा है। सो I don't know, पता नहीं क्या है इसमें। उसके बाद ये सब चीज़ें तो आपकी हो गई। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीनर्स में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एनालिसिस मिलेगा। एनालिसिस में आप long built up, short built up, short covering, long unwinding के बारे में जान पाएंगे। तो यहाँ पे आपको सिंबल सेलेक्ट करना पड़ेगा सबसे पहले। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं future option, future index. Okay, future index select कर लेते हैं और यहाँ पे हम 20 दिसंबर की जगह पे यहाँ पे 29 दिसंबर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पे फ्यूचर इंडेक्स वगैरह दिखेंगे। यहाँ पे निफ्टी में कहाँ लॉन्ग बिल्टअप है, शॉर्ट बिल्टअप है वगैरह आपको दिखेगा। ओके, ठीक है गाइस, ये तो आपकी हो गई कि ये डैशबोर्ड कैसे वर्क करना है, आपको इसको यूज़ कैसे करना है। अब मैं जैसे यहाँ पे मेरे इसमें जाऊँगा तो यहाँ पे आपको अपने थीम्स चेंज कर सकते हैं। लाइक मुझे डार्क थीम चाहिए तो मैं डार्क थीम कर सकता हूँ। कनेक्शंस में जाऊँगा मैं यहाँ पे तो आपको रिकनेक्ट का ऑप्शन मिलता है।
जो आप वेब सॉकेट से रिकनेक्ट करते हो। यहाँ पे ऑर्डर प्रेफरेंसेस में आप प्रेफरेंसेस सेट कर सकते हो, लाइक आपको एम आई एस में सेट करना है और ऑर्डर टाइप को आपको मार्केट रखना है, लिमिट रखना है, वो सब आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद सेट नंबर ऑफ लॉट्स यहाँ पे कर सकते हो आप। यहाँ पे एन एस ई में मान लीजिए आपका नंबर ऑफ लॉट कितना है तो एक लॉट आप बाय करते हो तो एक कर सकते हो। यहाँ पे मार्केट प्रोटेक्शन को तीन परसेंट भी कर सकते हो, पाँच परसेंट भी कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको चार्ट प्रेफरेंसेस मिलेंगे। चार्ट प्रेफरेंसेस जैसे ही आप ओपन करोगे यहाँ पे, why it's not going down, okay, तो यहाँ पे आपको चार्ट आई क्यू और ट्रेडिंग व्यू मिलेगा। तो मैं यहाँ पे चार्ट आई क्यू कर लेता हूँ। ओके गाइस, चार्ट प्रेफरेंसेस आपके हो गए। उसके बाद जैसे ही हम वापस से इस पर क्लिक करेंगे अपने प्रोफाइल पे, तो आई थिंक हमें सब कुछ देख लिया है इसमें। प्रोफाइल पे आपने सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे हमें थ्री डॉट पे आईपीओ का फंक्शन मिलेगा। आईपीओ में आपको कैसे क्या करना है, और यहाँ पे आपको बास्केट ऑर्डर का फंक्शन मिलेगा। तो बास्केट में आप बास्केट क्रिएट कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ पे बास्केट ऐड करता हूँ निफ्टी 200 सी और यहाँ पे सी, आई थिंक ये ऐड हुआ। ओके, ऐड कर लेंगे 200 पी, और सिमिलरली आप सी भी ऐड करके यहाँ पे मार्जिन दिखाएगा आपको और एग्जीक्यूट कर सकते हो। ओके गाइस, तो इसको हम क्लियर कर देते हैं यहाँ पे क्लोज। ओके, तो इस तरीके से आपको सारे बास्केट ऑर्डर वगैरह दिखेंगे। ऐसा कभी मैंने मल्टी लेग ऑर्डर का अभी तक यूज़ किया नहीं हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि मल्टी लेग ऑर्डर का क्या फंक्शन है, क्या यूज़ है। ओके, यहाँ पे हम ऑर्डर्स में जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम रिलायंस पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डेप्थ मिलेगी हमको, यहाँ पे आपको मार्केट डेप्थ मिलेगी, बिड आस्क में कितना डिफरेंस है, लो हाई कितना है, ये सब। ओके, और जैसे ही आप यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रिलायंस का चार्ट ओपन हो जाएगा। जैसे ही अपना shoonya का काइट का web terminal में होता है वैसा का वैसा यहाँ पे भी सिस्टम है सारा। उसके बाद आप यहाँ पे जैसे ही इस पे क्लिक करोगे तो आप एक जीटीटी और ऑप्शन चेन भी दिखेगा। आप रिलायंस का ऑप्शन चेन ओपन करना चाहते हो तो रिलायंस का ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे कंपनी डेटा भी आपको मिलेगा। कंपनी डेटा में यहाँ पे शेयर कैपिटल वगैरह वो सब चीज़ें मिलेगी। फंडामेंटल्स भी मिलेंगे आपको यहाँ पे, जिसमें आपको रिजल्ट्स वगैरह भी मिलेंगे। कंपनी का इंफॉर्मेशन भी मिलेगा आपको यहाँ पे। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो आई थिंक हमने कुछ छोड़ा नहीं है। यहाँ पे सिंपल सा web terminal है जहाँ पे आपको order placement, order buy sell भी करना है। सिमिलरली ज़्यादा कुछ यहाँ पे दिमाग लगाने वाली चीज़ें हैं नहीं। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे हिसाब से terminal काफ़ी अच्छा है। मैं जब आ, कल दोपहर में इसको यूज़ कर रहा था तो ये काफ़ी फास्ट कर रहा था, लेकिन अभी जो इसका रिस्पॉन्स है वो काफ़ी स्लो है। जैसा आप देख ही सकते हैं कि इस तरीके से इसका रिस्पॉन्स मुझे काफ़ी स्लो लग रहा है, क्योंकि अभी हाल ही में अपडेट आए हैं तो आई थिंक ये रिस्पॉन्स इसका कुछ थोड़ा अलग लग रहा है। सो, यहीं ख़त्म करते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।